ममता बनर्जी ने पहले ही कह दिया था कि अभी हम सरकार नहीं बना रहे हैं, इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि हम सरकार नहीं बनाएंगे। तो क्या अब इंडिया गठबंधन सरकार बनाने वाला है? क्या इंडिया के पास बहुमत मौजूद है? क्या सदन के सत्र के ठीक पहले बड़ा खेला होने वाला है? ये सवाल इसलिए क्योंकि कांग्रेस ने बड़ा दावा किया है। कांग्रेस का कहना है कि जब हम चाहें तब मोदी सरकार गिरा सकते हैं। इस दावे के बाद से तो बवाल मच गया है। आपको बता दें, जहां एक तरफ कांग्रेस ने दावा किया है, वहीं दूसरी तरफ नीतीश कुमार ने बिहार में आनन फानन में मीटिंग बुलाई है। तो बिहार में कैसे खेल पलटने वाला है, मीटिंग में क्या कुछ हुआ है, और तो और लालू प्रसाद यादव की बेटी रोहिणी आचार्य ने नीतीश कुमार को लेकर क्या बड़ा दावा किया है, आपको एक एक खबर दिखाएंगे, बयान भी सुनाएंगे, लेकिन उसके पहले शुरुआत बिग ब्रेकिंग से करते हैं। आपको बता दें, एक खबर निकलकर सामने आई है और सोशल मीडिया पर लगातार वायरल हो रही है, बिग ब्रेकिंग चलाई जा रही है। देखिए, एबीपी लिखता है कि केंद्र में सरकार गठन के बाद फिर हलचल, कांग्रेस के टॉप सूत्रों का बहुत बड़ा दावा, जब चाहे गिरा सकते हैं सरकार, कांग्रेस सूत्र। तो कांग्रेस के हवाले से खबर चलाई जा रही है और आप देख सकते हैं कि एबीपी ये खबर चला रहा होगा तो ये खबर अपने आप में कितनी पुख्ता रही होगी। कहा जा रहा है कि कांग्रेस ने दावा कर दिया है कि जब हम चाहें तब मोदी सरकार को गिरा सकते हैं। ऐसे में सवाल खड़ा होता है कि क्या इंडिया गठबंधन के पास बहुमत मौजूद है, क्योंकि कांग्रेस ने पहले ही कह दिया था जब नतीजे निकलकर सामने आए थे कि हमारे पास बहुमत नहीं है, हम विपक्ष में बैठेंगे। तो क्या अब कांग्रेस के पास बहुमत आ गया है? जो दावे किए जा रहे हैं उद्धव ठाकरे की तरफ से कि शिंदे गुट के पांच सांसद हमारे संपर्क में हैं, टीएमसी कह रही है कि भारतीय जनता पार्टी के तीन सांसद हमारे संपर्क में हैं, तो क्या अब ये सच साबित होता हुआ नजर आ रहा है? क्या सदन के सत्र के ठीक पहले बड़ा खेला हो गया है? क्योंकि मैं आपको बता दूं कि कांग्रेस ने जहां एक तरफ ये दावा किया है, वहीं दूसरी तरफ नीतीश कुमार ने बिहार में आनन फानन में कैबिनेट की मीटिंग बुलाई है। खबर देखिए, इसमें लिखा भी हुआ है कि नीतीश कुमार ने अचानक बुलाई कैबिनेट बैठक, ले सकते हैं बड़ा फैसला। तो ये वही नीतीश कुमार है जो कि ठीक दो दिन पहले इतने बीमार थे कि चंद्रबाबू नायडू के शपथ ग्रहण समारोह में नहीं जा पाए। अब आप देख सकते हैं कि फुल एक्टिव मोड में दिखाई दे रहे हैं, तबीयत भी ठीक हो गई है और तो और सारे के सारे नेताओं को लाइन हाजिर कर दिया है और कैबिनेट मीटिंग बुलाई गई है। और इस मीटिंग को लेकर दावा यह किया जा रहा है कि नीतीश कुमार बड़ा फैसला लेने वाले हैं। कहीं ये वो बड़ा फैसला तो नहीं जिसका दावा तेजस्वी यादव ने किया था।
हमारे चाचा जो है पिछड़ों की राजनीति और पार्टी बचाने के लिए कोई भी बड़ा फैसला चार जून के बाद ले सकते हैं।
फिर आपके साथ आएँगे क्या?
अब आप जब बड़ा फैसला लेंगे तो देखिएगा।
तो सुना आपने, तेजस्वी यादव ने पहले ही कह दिया था कि हमारे चाचा चार जून के बाद बड़ा फैसला लेंगे। अब तो खबरें भी निकलकर सामने आ गई हैं कि नीतीश कुमार बड़ा फैसला ले सकते हैं, क्योंकि शपथ ग्रहण हो चुका है, बड़ा मंत्रालय कोई मिला नहीं है, नीतीश कुमार के सांसद नाराज हैं। लगातार बिहार में खबरें निकलकर सामने आ रही हैं कि नीतीश कुमार अब गए कि तब गए। ऐसे हालातों में मीटिंग बुलाई गई है और ये मीटिंग अपने आप में कितनी बड़ी मीटिंग बुलाई गई है, इसका अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि दो दिन पहले जो नीतीश कुमार चंद्रबाबू नायडू के शपथ ग्रहण में नहीं गए थे, आज मीटिंग कर रहे हैं। ऐसे हालातों में भारतीय जनता पार्टी ये अच्छे से समझती है कि नीतीश कुमार खेला कर सकते हैं, इसीलिए छोटे दलों से संपर्क साधा जा रहा है। खबर भी मौजूद है, देखिए खबर आज तक की, इसमें लिखा हुआ है कि जेडीयू की अनावश्यक मांगे नहीं मानेगी बीजेपी, सरकार की मजबूती के लिए छोटे दलों से भी संपर्क साधा है। तो छोटे दलों से संपर्क साधा जा रहा है। भारतीय जनता पार्टी जेडीयू की जो मांगे हैं उसे मानने के लिए तैयार नहीं है। नीतीश कुमार के सांसद नाराज दिखाई दे रहे हैं। जिस तरीके से रेलवे मंत्रालय नहीं मिला है उसके बाद तो बगावती सुर निकलकर सामने आ रहे हैं। ऐसे में जेडीयू को तोड़कर NDA को मजबूत तो नीतीश कुमार करेंगे नहीं, ये हर कोई अच्छे से समझता है। इस हालात में आप समझ सकते हैं कि बिहार में बड़ा खेला हो सकता है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी जहां एक तरफ छोटे दलों से संपर्क साध रही है, वहीं दूसरी तरफ आरजेडी ने नीतीश कुमार से संपर्क साधा है। और तो और लालू प्रसाद यादव की बेटी रोहिणी आचार्य का बयान भी निकलकर सामने आ गया है। क्या कहना है सुनिए। देखिए, इसमें लिखा है कि हम तो नीतीश कुमार के बाल बच्चे हैं, उनसे आशीर्वाद मांग रहे हैं, चाचा कब आशीर्वाद देने आएंगे उनसे पूछिए। तो आप देख सकते हैं कि किस तरीके से मनाया जा रहा है। एक तरफ तेजस्वी यादव का बयान है, दूसरी तरफ रोहिणी आचार्य का बयान निकलकर सामने आया है। ये वही रोहिणी आचार्य हैं जो कि चुनाव प्रचार के दौरान कह रही थी कि चाचा के लिए अब दरवाजे बंद हो चुके हैं। देखिए, लिखा भी है news 24 की खबर में कि हमारे चाचा फिर बदलने का प्रयास कर रहे हैं, लेकिन अब उनके लिए दरवाजे बंद हो चुके हैं। तो पहले कहना था दरवाजे बंद हो चुके थे, लेकिन अब रोहिणी आचार्य का कहना है कि हम चाचा का इंतजार कर रहे हैं, वो आशीर्वाद देने के लिए कब आएंगे। तो मीटिंग बुलाई गई है। एक तरफ दावा किया जा रहा है कि आशीर्वाद चाहिए, चाचा बड़ा फैसला लेंगे, वहीं दूसरी तरफ आनन फानन में नीतीश कुमार ने मीटिंग बुलाई है। कांग्रेस ने तो कह दिया है कि जब हम चाहें तब मोदी सरकार को गिरा सकते हैं। तो ये मीटिंग अपने आप में कितनी अहम होने वाली है आप समझ सकते हैं, क्योंकि मैं आपको बता दूं कि जब 4 जून को रिजल्ट निकलकर सामने आया, उसके बाद 7 जून को भी नीतीश कुमार ने मीटिंग बुलाई थी। मीटिंग की तस्वीरें आप देख सकते हैं और इस मीटिंग को लेकर दावा यह किया गया कि जेडीयू नेताओं की मीटिंग बुलाई गई है, नीतीश कुमार के घर पर बुलाई गई है। ममता बनर्जी ने नीतीश कुमार से फोन पर बातचीत की है।
इसके बाद तेजस्वी यादव के प्रस्ताव पर विचार किया जा रहा है। तो तब तो खेला हुआ नहीं, लेकिन अब खेला हो सकता है, क्योंकि अब मंत्रालय नहीं मिला है और तो और सिर्फ नीतीश कुमार नाराज नहीं है, बल्कि NDA के दूसरे घटक दल भी नाराज दिखाई दे रहे हैं। आप अच्छे से जानते हैं कि किस तरीके से उत्तर प्रदेश के बाद अगर भारतीय जनता पार्टी को सबसे बड़ा झटका कहीं पर लगा है तो वो महाराष्ट्र है। और महाराष्ट्र की अगर बात की जाए तो एकनाथ शिंदे ने साफ-साफ कह दिया है कि 400 पार के नारे को लेकर विपक्ष के झूठे नैरेटिव ने बीजेपी को नुकसान पहुंचाया है। तो एकनाथ शिंदे का कहना है कि जो हार का ठीकरा है वो हमारे सर पर मत फोड़िए, आपने जो 400 पार का नारा दे दिया था उसके चलते भारतीय जनता पार्टी को नुकसान हुआ है। ऐसे में खेल हो सकता है और कब कौन पलट जाए, आप इन बयानों से, इन खबरों से अंदाजा लगा सकते हैं। क्योंकि अगर सीटों की गणित की बात की जाए तो भारतीय जनता पार्टी के पास बहुमत नहीं है, आप अच्छे से जानते हैं। और अगर दूसरे दलों की बात की जाए तो मैं फटाफट से आपको सीटें भी बता देती हूं। देखिए, भारतीय जनता पार्टी की 240 है, टीडीपी की 16 है, जेडीयू की 12 है और शिवसेना जो कि शिंदे गुट की है उनकी 7 है, एलजेपी की 5 है, आरएलडी की 2 है और 12 अदर्स पर हैं। ऐसे हालातों में कब खेल पलट जाए कुछ कहा नहीं जा सकता, क्योंकि जेडीयू की 12 सीटें हैं और तो और जो एकनाथ शिंदे नाराज चल रहे हैं उनकी शिवसेना के पास 7 सीटें हैं। ऐसे में अगर 15 से 16 सीटें यानी कि 15 से 16 सांसद भी इधर से उधर हो गए तो खेल कभी भी पलट सकता है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी के पास 240 हैं, वहीं NDA के पास दो सौ तिरानवे हैं। ऐसे में 240 लाने वाली बीजेपी का क्या होगा, सवाल खड़ा होता है। जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी ने मंत्रालय बांटे हैं और तो और स्पीकर पद देने के लिए तैयार नहीं है, उसके बाद से आपसी खींचतान मची हुई है, क्योंकि स्पीकर जेडीयू और टीडीपी छोड़ना चाहते नहीं और भारतीय जनता पार्टी उसे देना चाहते नहीं। तो ऐसे में 24 जून को संसद का पहला सत्र होने वाला है और 26 जून को स्पीकर को चुनना है, लेकिन स्पीकर के नाम पर अभी तक मोहर नहीं लगी है। आपको बता दें, ऐसा पहली बार हो रहा है कि सांसद चुन लिए गए हैं, किनको मंत्री पद देना है क्या वो दे दिया गया है, लेकिन शपथ ग्रहण अभी तक नहीं हुआ है। अब शपथ ग्रहण क्यों नहीं हुआ है आप समझ सकते हैं, जब स्पीकर ही नहीं होगा तो शपथ कौन दिलाएगा। तो फिलहाल क्या होगा क्या नहीं होगा ये तो आने वाला वक्त बताएगा, लेकिन सवाल तो किया जा रहा है कि नीतीश कुमार रहेंगे या फिर कि जाएंगे, नीतीश कुमार NDA में रहेंगे या फिर कि इंडिया में चले जाएंगे। आपको क्या लगता है, क्या नीतीश कुमार बड़ा खेला करने वाले हैं? और अगर मान भी लीजिए कि नीतीश कुमार ने नहीं किया तो क्या दूसरे घटक दल खेल कर देंगे? क्योंकि इंडिया गठबंधन ने तो कह दिया है, कांग्रेस ने तो कह दिया है कि हम जब चाहे तब मोदी सरकार को गिरा सकते हैं। ये अपने आप में बहुत बड़ा दावा है और इस दावे के सामने आने के बाद से भारतीय जनता पार्टी की हालत खराब दिखाई दे रही है। तो इस पूरी खबर पर आपको क्या लगता है, ये NDA की सरकार कितने दिनों की मेहमान है? इस सवाल के जवाब में इस पूरी रिपोर्ट पर आपकी जो भी राय है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, सब्सक्राइबर बटन दबाएं, हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, ज्वाइन करें। फिर मिलते हैं अगली खबर के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।